इस साल की सबसे कॉंट्रोवर्शल फिल्म और चल्शाओं में हमेशा रहने वाली उर्ता पंजब अफाइनिली सिनेमा घरों में रिलीज हो चुकी है आए जानते हैं जनता से ही कि ये फिल्म उन्हें कितनी पसंद आई जनता है Warmla कि ये फिल्म उफ इतना में में बड़िकर कोई तुकनी बनता, इसमें ये लिकाया जा रहा है कि क्या प्रमोट नियु गए ना की जो वह बे रहे हैं बडस आजू ये लोग है, जो आपा रहाई बेस्से भी सिर्फ, सिर्फ जानते भी नियुकॉ वह भी इंफ्लूएंस कैसे होते हैं और यही सबसे बहुत अच्छी लगी कि ऐसा सोशल इशू पहली बार किसी ने उठाया और बहुत अच्छी तरीक से कैसा है? प्रॉप बदे अद्ध इंदिन वस विट एक मिनट देखी तो नहीं है फिल्म लेकिन उसके बारे बता सकते हूं मतलब मज़े लगता है पुबलिसिटी इच एच इच पुबलिसी इच था गड़ता है आपसे इंवल्ड भी नहीं जो आपकी आपको बहुत पूर्प आपको देख रहे हैं, आपको जानते भी नहीं, वह भी इंफ्लेंस कैसे होते हैं, और यही ही सबसे बहुत अच्छी लगी कि ऐसा इसा आपको पहली वार किसी ने अठाया बहुत अच्छी तरीक से I liked the movie it was really good like people who come to know about the serious issue in our country so that was the thing I don't know why it was like banned and even like this is going on through lots of years like since many years so good thing like people came to know about this issue if I tell you about this century like it's not like so it's the part of the film it's maybe it's required in the film so yeah the the chairperson that Palat Nilani should like you know he should be think about the issue just think about this that it's not an issue anymore like using abusive words also I think it was brilliant it is a lot of prayer goes to everybody involved in the film from the makers the writers everybody Anurag Kasha Babishek Balaji tell films everybody was brilliant and the work they put in not to just make the film but the struggle they had to release the film and they've done it and I think it's brilliant and they've released it on the date they were supposed to everybody tried to push it everybody tried to delay it ban it but I think it's brilliant everybody was just too good okay that's it so there are many abusive countries are you in the movie so how do you define it that's the truth that's the truth that happens in Punjab and it's a real story they've shown the real scenario of Punjab यह नहीं नहीं देता और आप ऐसा दिखाया गया है कि ड्रग्स लेकर कैसे आपके अंदर का सबकॉंशिस जो आप नहीं भी करना जाते हो वह भाहर निकलता है आप चलते चलते गालियां दे देते हो कोई आपके साइट से कोई लग जाती आप उसमें गालियां देते हो तो I think यह था है पाल duplicates लुट र sharpen' kareतिया इतनी वह च यह था है यह जो है ऑज क i was Caseyizen है अलग टो जहां गाल iu éd इस दिए मैं और ले एंय बहुत सहे दिए दिए के अल रहे हैं और एま से अल चास लाए को प्रेवाइब दो है कि यहां पूर्टा पंजाब अपनी और चुका है यानी लोगो को यह फिल्म काफी पसंदारी है वैसे अगर आपने ये फिल्म नहीं देखिए तो अभी आप अपने नजदी की सिनेमा में जाकर देखिए और पायरी सी को जीतने मत दीजिए इस रभी कुमार साइनि आप विद कैमरामन भीम राज